हलो दोस्तों, फाइनली एम्स पारामेटकल का एडमिट कार्ड आ गया है जैसे कि पहले के वीडियो में बोला था मैंने कि 28 या 29 तारीक को आगा लेकिन आज है 30 तारीक और फाइनली एडमिट कार्ड आ गया है तो कैसे डाउनलोट करना है उसके बारे में हम लोग जानेंगे इस वीडियो में सबसे पहले आपको देखे एम्स के ओफिस्यल वेफसाइट पर आने के बाद आपको यहाँ पर देखे एकेडमिक कोर्स पर क्लिक करना है academic course पर देखें यहाँ पर click करते हैं click करने के बाद देखें आपके सामने इस तरह के खुलेगा अब आपको यहाँ पर click करना है अब यहाँ पर click कर सकते हैं आप फिर यहाँ पर भी कहीं पर click कर सकते हैं तो चलिए हम देखें यहाँ पर click करते हैं यहां पर क्लिक करने के बाद देखे आपके सामने इस तरह से खुलेगा अब आपको यहां पर पर प्रोसीड करना है यहां पर देखे क्लिक करते हैं simple सा धीके यहाँ पर click करने के बाद इस तरह से खुलता है इस तरह से खुला और आपको यहाँ पर देखे login करना है यहाँ पर registration ID R.E.U.C. और password डाल कर login करना है और इसको में आपको capture डालना है चलिए login करके बतलाते हैं यहाँ पर देखे login हो गया है आपका यहाँ पर खुल कर आ जागा यहाँ पर देखे login हो गया आपका detail यहाँ पर आ जागा और यहाँ पर देखे admit card result के बारे में यहाँ पर देखे दिया है यहाँ पर आपको simple सा click करना है देखे हम यहाँ पर Admit Card पर क्लिक करते हैं इस तरह से खुलेगा यहाँ पर देखे आपको खुल कर आ जागा यहाँ पर देखे Admit Card खुल कर आ गया है और आपको यहाँ से देखे Print कहा करना है बतलाते हैं यहाँ पर देखे सब से नीचे यहाँ पर देखे यहाँ दिया हुआ ह एक्जामिनेशन डेट जो है वह 6 जुलाई को है रिपोर्टिंग टाइम सारे 7 बजे सुबा में है और एंट्री जो स्टार्ट होगा वह 8 बजे सुबा होगा और यहां पर देखे जो एंट्री क्लोज हो जगा उस तारह 9 बजे और एक्जामिनेशन का जो टाइम है वह 10 बजे से सारे 11 बजे तक आपका एक्जाम होगा बाकी यहां पर देखे इंट्रक्शन दिया है बाकी एक्जामिनेशन सेंटर यहां पर देखे दिया हुआ है बाकी आप लोगों को देख लेना है और आपको इसको प्रिंट करना है तो देखें यहाँ पर दिया हुआ है प्रिंट का ओप्शन बस यहाँ पर आपको सिंपसा क्लिक करना है और आपका यहाँ से प्रिंट हो जाएगा और आपको सेब करके रख लेना है तो आप लोग वीड आपने दूस्तों कि पस्टेर कि